चलो मेरे मित्र, आज हम लोग एक ऐसी कंसेप्ट पे बात करने वाले हैं जो लॉन्ग टाइप क्वेश्चन में हर बार पूछे जाते हैं। देख मेरे भाई, मैंने थंबनेल में ही क्वेश्चन लगा रखा है और यहाँ पे देख लो, ये जो क्वेश्चन पूछा गया ना 2015 में, 16 में, 19 में, और हर बार लॉन्ग टाइप में क्वेश्चन पूछा गया। इतनी शानदार तरीके से कंसेप्ट समझा दूंगा ना, किसी भी वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। और इससे हर बार का एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, चाहे आप किसी भी बोर्ड का किसी भी बोर्ड का बच्चे हो। जैसे मैं पहले दिखा देता हूँ यार, समझ लो मेरी कहानी। देखो ये क्वेश्चन जो पूछा गया ना, दिख रहा होगा 15 में, 16 में, 19 में। आगे अगर चल करके बात करते हैं ना, 2018 में क्वेश्चन पूछा गया, और आगे चलते हैं तो आपको पता चलेगा 2017 में क्वेश्चन पूछा गया है। मैं दोनों मोड लेके आ रहा गया हूं, हिंदी और इंग्लिश। आगे अगर चलोगे तो 2022 में क्वेश्चन पूछा गया है, और आगे चलोगे ना मेरे मित्र तो यहां तक सारी क्वेश्चन पूछा गया। बड़ा प्यार से सारी कंसेप्ट की हम डिस्कस करेंगे मेरे भाई। मेरा वीडियो लाने में इतना एनालिसिस करके मेरा वीडियो आता है ना, ऐसे ही ना कि उठा के ला दिया, आपका समय बर्बाद कर दिए। निश्चित तौर पे आएगा, लिख करके तुम ले लो। और अगर पहली क्वेश्चन की हम बात कर लेना तो मेरा पहला क्वेश्चन ये रहा, और ये सवाल देख लो 2015 में, 16 में, 19 में, हर तीन साल यही सेम क्वेश्चन को रिपीट किया। डिजिट टू डिजिट, अक्षर टू अक्षर बोर्ड में यही रहेगा। लिख करके ले लो, कॉपी पे लिख लो मेरे नाम का कि सर ने बोला था ये क्वेश्चन आएगा। चलो लेते हैं सबसे पहले बात यहां से। ये वेक्टर का सवाल है, आप क्वेश्चन बैंक में देख सकते हो, ये वेक्टर का सवाल है। चलो मैं आकर के देखता हूं, तुमको दिखाता हूं। सबसे पहले निकालना क्या गुरुजी, a cross b। मेरे भाई निश्चित तौर पर इतनी बार जरूरत होती है ए क्रॉस बी ना, जिसकी तुम कल्पना नहीं कर सकते हो। सोचो अगर बोर्ड एग्जाम में आ जाता, 2015 में तुम एग्जाम दे रहे होते। वैसे मैं बता दूं 2015 में ही मैंने एग्जाम दिया था। 2015 में अगर तुम दे देता तो कैसे बनाता। तो देखो मैं अगर एग्जाम में बैठा होता तो कैसे बताता। सबसे पहले आप लिखो सॉल्यूशन, प्यारा सा शब्दों में लिख लो सॉल्यूशन। लिख लिया, दुनिया वाले को बताओ गिवन that कि दिया गया है, क्या क्या दिया गया है मेरे मित्र। तो कहोगे सुनो गुरुजी, वेक्टर ए बराबर आपका दिया गया है, वेक्टर ए बराबर टू आई, बिल्कुल बोर्ड एग्जाम में ऐसे ही बनाना, two i minus three j और माइनस का फाइव के, माइनस का फाइव के। अगर बात करोगे वेक्टर बी बराबर, वेक्टर बी बराबर क्या दिया गया है, तो ये आपका दिया गया minus minus seven i, minus seven i plus six j और प्लस का आठ के, प्लस का आठ के, प्लस का आठ के, यही आपका सवाल दिया गया है। मिला जुला के मोटा मोटी बात यही है। देख लो दोनों डिजिट मैंने सेम लिखा ना, तभी आंसर में दिक्कत नहीं होगा। Two i minus three j minus five k बिल्कुल सही है मेरे भाई, seven i plus six j plus आठ के बिल्कुल सही है। पांच नंबर की सवाल है। देखो बड़ा प्यार से हम लोग देखते हैं, कितने मजे के साथ देखते हैं। सबसे पहले गुरुजी आपको निकालना है A cross B. A cross B, vector A cross B निकलता है कैसे मेरे भाई, तो ये डिटर्मिनेंट मेथड से बनता है। अगर आपने डिटर्मिनेंट नहीं पढ़ा कोई बात नहीं है, तेरा भाई है बड़ा प्यार से समझाएगा। डिटर्मिनेंट का कोई लफड़ा होता नहीं है। सबसे पहले देखो इसको क्या करना है।
आप लिखो A cross B, A cross B बराबर, करना कुछ नहीं होता, दोनों तरफ डंटा डाल दो, डी से डिटर्मिनेंट, डी से डंटा। अब सबसे पहले इस घर में अपने मन से तुम लिख लो आई और जे और के, अपने मन से लिख लो, तुमको लिखना पड़ेगा, यही तरीका है, अपने मन से हर क्वेश्चन में आई जे के लिख लो। अब उसके बाद वेक्टर ए बोला है ना, तो ए का कोफिशिएंट लिखो। ए का कोफिशिएंट क्या, कोफिशिएंट का मतलब गुणांक, आई के साथ गुणांक है दो, जे के साथ गुणांक है आपका माइनस तीन, के के साथ आपका गुणांक है माइनस फाइव, यानी आई जे के का गुणांक को लिख दो। गुणांक का मतलब होता है कि आई जे के के साथ में जो गुना है, तो गुना क्या है, दो है, माइनस तीन है, माइनस पाँच है। फिर बी की बात किया है तो बी का गुणांक लिखो minus seven, minus seven, six हो गया और आपका एट हो गया। मेरे भाई मेरी पहली कहानी तो क्लियर हो गया कि भाई करना कुछ नहीं होता है, सबसे पहले आई जे के लिख दो, उसके बाद ए का कोफिशिएंट, यहाँ ए है तो ए का कोफिशिएंट, बी है तो बी का कोफिशिएंट। कोफिशिएंट का मतलब गुणांक, जो आई जे के साथ गुना में है। दो देखो माइनस तीन है तो माइनस तीन, माइनस पांच, फिर बी की बात किया तो बी का कोफिशिएंट माइनस सात, छह और आठ। मैंने पूरी कहानी लिख दिया। अब मान लो ये डिटर्मिनेंट है, तो आपने डिटर्मिनेंट पढ़ लिया तो बिल्कुल बना लोगे, नहीं पढ़ा है तेरा भाई है, तुमको बड़ा प्यार से समझाता है। सबसे पहले सुनो क्या करना, अरे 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 का हो गया, प्यार से सुन लो। सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले देखो इधर, हा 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 हा, देखो क्या करना है। सबसे पहले इसका एलिमेंट का साइन होता है। साइन क्या होता है, ये वाला प्लस होता है, ये वाला माइनस होता है और ये वाला प्लस होता है। डिटर्मिनेंट के एलिमेंट के साइन है, एलिमेंट के साइन है कि प्लस माइनस प्लस। बोलोगे सर मुझे पता ही नहीं, अरे नहीं भी पता ना कोई चिंता की बात नहीं है, मैं इस साइन का वीडियो का लिंक नीचे में डाल दूंगा, तुम देख लेना। और नहीं भी देखते हो तो अभी के लिए रट लो, याद कर लो, या मेरा वन शॉट वीडियो में देख लेना। प्लस होता है, माइनस होता है, प्लस होता है, कैसे होता है मैंने बताया है, तो अभी तुम ज्यादा चचा मत बनो, जितना पढ़ा रहे उतना फोकस करो। प्लस होता है, माइनस होता है, प्लस होता है, सब दिन रट लो। प्लस होता है, माइनस होता है, प्लस होता है, कैसे होता है वो मैंने वीडियो में बताया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे वीडियो का, देख लेना। अभी फिलहाल याद कर लो, प्लस होता है, माइनस होता है, प्लस होता है। अब बारी बारी से एक एक घर के बाहर भीगो, बारी बारी से एक एक करके घर के बाहर भीगो। तो ए क्रॉस बी बराबर सबसे पहले कौन घर के बाहर होगा, आई। आई अपने साथ क्या लेके आएगा, तो आई का चिन्ह होता प्लस, तो प्लस होगा बाहर।
प्लस हो गया बाहर। अब सोचो इसको घर से तुम बाहर कर दिया तो पता ही क्या कहेगा, कहेगा सुनो मेरे भाई मुझे तुम घर से बाहर कर दियो ना, मेरा कोई गोतिया खाने के लिए नहीं जाएगा। तो आई का गोतिया कौन कौन है देख लो मेरे मित्र। आई का गोतिया की मैं चर्चा करूं तो आई के सामने वाला गोतिया होता है और आई के सामने वाला गोतिया, यही इसका गोतिया होता है, यही इसका गोतिया होता है। चलो तो गोतिया होता है तो बचा कौन कौन भाई, बच गया आपके पास। अरे अरे मीटर मिट गया क्या, मैंने नहीं लिखा था, लिख लो। यहां छह है और यहां क्या है, आठ है। ये यार मैंने लिखा था, कहां गायब हो गया। चलो कोई बात नहीं, अगर किसी कारण बस मिट भी गया होगा तो उसकी हम चर्चा कर देते हैं। समझ रहे हो ना, ये का गुणांक लिखा हुआ था, ये बी का गुणांक लिखा हुआ था, माइनस सात, छह और आठ। तो आई को घर से बाहर कर दिया तो आई का गोतिया नहीं जाएगा, यानी आई के सामने वाला गोतिया आई के सामने वाला जाएगा कौन कौन, माइनस तीन, माइनस पांच, छह, आठ। अरे आई का गोतिया ना नहीं जाएगा खाने के लिए, जो बचा उसकी गोतिया तो जाएगा ना, तो बचा कौन कौन, माइनस थ्री, माइनस फाइव, सिक्स और एट। चलो आई का तो काम हो गया खत्म, अब बारी बारी से बाहर निकालेंगे। अब आई को बाहर निकाले हो, नेक्स्ट टाइम कौन जाएगा, जे, जे जाएगा, तो जे का साइन क्या है, माइनस, तो माइनस जे जाएगा साथ में। जे जाएगा तो जे भी कहेगा मुझे घर से बाहर कर दियो, मेरे गोतिया भी खाने के लिए नहीं जाएगा। तो जे का गोतिया कौन होगा, जे के सामने वाला गोतिया होगा, जे के सामने वाला गोतिया होगा। बचेगा वो जाने जाएगा खाने के लिए। तो कौन कौन बचा है, बचा है आपका दो बचा है, माइनस पांच बचा है, और क्या बचा, माइनस सात बचा है, और क्या बचा है, आठ बचा है। यही इसका गोतिया बचा है। एक बार आई को बाहर किया, एक बार जे को बाहर करोगे, नेक्स्ट टाइम तुम के को बाहर करोगे, तो अगला बार कौन बाहर होगा, के बाहर होगा। के का चिन्ह क्या है, प्लस, के बाहर हो जाएगा। तो के का गोतिया के, के को बाहर कर दिया ना, तो के भी कहेगा अरे हमारा, हमें बाहर कर दिया, हमारा गोतिया नहीं जाएगा खाने के लिए। तो के का गोतिया कौन कौन है मेरे मित्र, तो के का गोतिया देखो, के के सामने वाला गोतिया, के के सामने वाला गोतिया, यही के का गोतिया होता है। तो के का गोतिया बाहर हो जाएगा तो जाएगा, बचेगा जो हो जाएगा, बचेगा कौन कौन बउआ, बचेगा दो, माइनस तीन, माइनस तीन, माइनस सात, और क्या बचेगा बउआ, सिक्स। समझ लो मैंने कहानी क्या क्या किया, यहां तक तो किसी बच्चा को कोई दिक्कत ही नहीं था। सबसे पहले दो डंटा डालेगा जिसे हम डिटर्मिनेंट कहते हैं, उसके बाद अपने मन से आई जे के लिखना है, उसके बाद ए का कोफिशिएंट लिखना है। ए का कोफिशिएंट कितना था, दो है, माइनस तीन और पांच है, कोफिशिएंट माने गुना। दूसरा बी की बारी आती है तो बी का कितना, माइनस सात, छह और क्या हो गया, आठ। उसके बाद बारी बारी से हम एक को घर से बाहर खींच लेंगे। तो सबसे पहले तो आई को घर से बाहर करोगे, आई गुस्सा में कहेगा मुझे घर से बाहर कर दिया, मेरा गोतिया नहीं जाएगा खाने के लिए। तो आई का गोतिया कौन कौन होगा भाई, तो आई के सामने, आई के सामने पड़ा और आई के सामने खड़ा, ये दोनों आई का गोतिया होगा। तो बचा तीन माइनस पांच छह आठ। दूसरी बात जे को बाहर करोगे जे के सामने वाला गोतिया नहीं जाएगा, बचेगा जो ये बचा जी। के को बाहर करोगे, के के सामने वाला गोतिया, के के सामने सामने जो पड़ेगा वही उसका गोतिया होता है, तो वो भी नहीं जाएगा, बचेगा दो माइनस तीन सात छः। अब आपकी कहानी हो गई क्लियर, डिट्टो बन गया। अब एक लाइन का क्वेश्चन बचा है जो कि यहां पे बात कर लेते हैं। एक लाइन का क्वेश्चन देख लो भाई, पांच नंबर की सवाल है तो कुछ तो इज्जत इसका बनता है, एक लाइन में थोड़ी बन जाएगा, एक लाइन में नहीं बनेगा तो A cross B, A cross B बराबर आई। यहां एक कंसेप्ट समझने वाला होता है, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन होगा, आठ तिया के माइनस चौबीस, आठ तिया के चौबीस माइनस में। अब एक कहानी ये समझना होता है ना कि इधर से हम जब मल्टीपल करेंगे, इधर से मल्टीपल करेंगे तो इधर से जब मैंने मल्टीपल करना है ना तो एक माइनस तुम मेरे तरफ से ले लेना। भाई कहता है अगर इधर से आते हो ना तो एक माइनस मेरे तरफ से ले जाओ, यानी एक माइनस तो ये है और एक माइनस खुद से लेना होता है, तो एगो ई माइनस एगो खुद का माइनस, तो माइनस माइनस प्लस, यानी हो गया ये तीस, ये कितना हो गया तीस, चलेगा तीस हो गया। आ जाइए जी, आ जाइए, प्लस, ये मॉड नहीं है, मॉड मत समझ लेना, मॉड नहीं है। आगे आ जाओ, माइनस का जे, इधर से गुना करोगे आठ दूना के सोलह, इधर से मल्टीप्लाई करोगे तो इस सात पचे तो पैंतीस हो जाएगा, एक माइनस एक दो माइनस, एगो अपने तरफ से माइनस। जैसे ही तुम इधर से मल्टीप्लाई करते हो ना तो एक माइनस तुमको खुद से लेना होता है, तो एक माइनस दो माइनस, एक और माइनस अपने तरफ से, तो तीन माइनस। तो बचपन में पढ़ाया गया होगा कि अगर माइनस नम माइनस अगर सम संख्या में हो तो पॉजिटिव होता है, जैसे दो गो माइनस तो पॉजिटिव, चार गो माइनस पॉजिटिव, छह गो माइनस पॉजिटिव, आठ गो माइनस पॉजिटिव। लेकिन यही विषम में आ जाए, ऑड नंबर में आ जाए, एक गो माइनस माइनस, तीन गो माइनस माइनस, पांच गो माइनस माइनस, ऐसे होता है। तो एक माइनस दो माइनस, आएगो अपने तरफ से तीन माइनस, तो जैसे ही विषम संख्या में माइनस आ जाए ना तो वो निगेटिव होता है, तो निगेटिव हो जाएगा यार। सात पचे के पैंतीस, सात पचे के पैंतीस, प्लस का के, प्लस का के, इधर मल्टीपल करो छह दूना बारह, और इधर से मल्टीपल करोगे तो एक माइनस दो माइनस, एगो अपने तरफ से माइनस। जब भी इधर से मल्टीप्लाई करोगे ना इधर से, तो एगो अपने तरफ से माइनस ले लेना, एक माइनस दो माइनस, एगो अपने तरफ से तीन माइनस, तो तीन माइनस का मतलब माइनस होता है। सतिया कितना रे बउआ इक्कीस। अब मेरे भाई बस मल्टीप्लाई जोड़ घटाओ सब कर दो, हो गया कहानी खत्म। A cross B, A cross B बराबर आई, डायरेक्ट कर लो ना, आई क्यों लिखना है। तीस में से गया चौबीस तो बचेगा सिक्स आई, तीस में से चौबीस गया सिक्स आई। अब सोचो पैंतीस में से ये जाएगा तो आपका हो गया पांच में से तो छो जाएगा नहीं, दस पांच ले लो, दस में से छो गया नौ, यानी माइनस उन्नीस आएगा, माइनस उन्नीस, ये माइनस उन्नीस देगा और ये वाला माइनस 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 प्लस उन्नीस जे हो गया, प्लस उन्नीस जे हो गया, प्लस का प्लस का एक सॉरी सॉरी माइनस का, क्योंकि इक्कीस में से बारह चला जाएगा, तो इक्कीस में से बारह जाएगा तो कितना हो जाएगा, दस एक ग्यारह, नौ बचेगा, नाइन बचेगा जी, नाइन बचेगा।
नाइन के हो गया, नाइन के हो गया। अरे भाई जोड़ घटाव तो कर ही सकते हो ना, नाइन के हो गया। यही आपका आंसर आया ए क्रॉस बी, यही आपका आंसर आया ए क्रॉस बी। एग्जाम में भी ऐसे घेर करके ऐसे आंसर लिख देना प्यारा सा, और एक या दो लाइन छोड़ करके अगली क्वेश्चन बनाना। ये सवाल अगर आपके पांच नंबर के एग्जाम में है तो पांच मार्क्स देने में कोई माई का लाल नहीं कमी करेगा। और सेम क्वेश्चन मेरे भाई मैंने 2015 में एग्जाम दिया था और सेम यही क्वेश्चन मेरे एग्जाम में आया था। कोई बड़ी बात नहीं है, कोई तकलीफ की बात नहीं है, तेरा भाई है ना, निश्चित तौर पे एक एक कंसेप्ट समझ में आया होगा, नहीं भी आया होगा ना तो मैं अभी आगे का और क्वेश्चन समझाता हूं, प्यार से समझ में आ जाएगा, कोई बड़ी बात ही है नहीं। अरे यार चिल करो, क्यों घबराते हो, तेरा भाई है ना साथ साथ में। सुबह का आठ बजे वाला वीडियो देखते रहना, काम हो जाएगा। चलिए आगे की बात करते हैं। हाँ देखो ये एक छोटी कंसेप्ट देते हैं। अगर आपने मैथ कुछ भी नहीं पढ़ा है या तो कुछ पढ़ा है छोड़ छोड़ के पढ़ा है, तो आपका एक ही चीज नैया पार करवा सकता है, वो जो दो अक्टूबर का कोर्स आने वाला है, यही एक आपके पास मात्र सहारा है जिससे आपका नैया पार हो सकता है। नब्बे प्लस का, नब्बे प्लस का करना कुछ नहीं है, एप्लीकेशन पे चले जाना, प्ले स्टोर पे ये वाला नाम तुम लिख देना है। और मैंने इस कोर्स पे बहुत सारा डेमो वीडियो बना रखा है जिसमें कोई पैसा नहीं है। तुम इस कोर्स पे क्लिक करोगे बहुत सारा डेमो वीडियो खुल जाएगा, वो डेमो वीडियो देख करके तुम अस्सी से पचासी नंबर ला सकते हो। लेकिन नब्बे प्लस लाने के लिए इस कोर्स में आपको इनरोल होना होगा, यही एकमात्र आपका सहारा है, दूसरा कोई सहारा नहीं है। चलो आगे आ जाओ जी। आगे अगर बात कर लेना तो आगे अगर देखो दो हज़ार अठारह में सेम क्वेश्चन पूछा है, करना कुछ नहीं, कई कई बार आपको इसका नाम देता है वेक्टर ए वेक्टर बी, कई कई कुछ नहीं करता, बीच में गुना वाला चिन्ह लगा देता है। आपको याद रहे ये वेक्टर में, वेक्टर में ये दोनों का बड़ा मतलब हो जाता है जी, ये डॉट लिख दो और या क्रॉस लिखो तो ये दोनों अलग अलग गुना का चिन्ह है। ऐसे तो आपने पढ़ा होगा तो बोलोगे सर इसमें तो कोई बड़ी बात ही नहीं है, दोनों तो गुना का चिन्ह। नहीं मेरे भाई, वेक्टर में इसका डॉट वाला गुना अलग होता है, क्रॉस वाला गुना अलग होता है। अभी हम कौन सा पढ़ा रहे हैं, अभी हम पढ़ा रहे हैं क्रॉस वाला, यानी जब जब आपको क्रॉस वाला गुना करना होगा तब क्या करोगे। तो देखो मेरे भाई ये मेरा सवाल रहा, यही मेरा सवाल है, दो हज़ार अठारह में यह क्वेश्चन पूछा गया है। अब जितने नंबर का पूछे, कोई कोई बोर्ड में तीन नंबर, कोई बोर्ड में दो नंबर, कोई बोर्ड में पांच नंबर, तो जितने नंबर का पूछे, तेरा भाई जब ठेका ले लिया है समझा देगा तो समझा देगा। मैंने जैसे ही शकल देखा क्रॉस का, जैसे ही देखा शकल क्रॉस का, तो जैसी ही क्रॉस की शकल देखेंगे मेरा दिमाग डायरेक्ट हिट करता है, गुरुजी ये तो डिटर्मिनेंट से बनेगा। क्वेश्चन किसका, वेक्टर का। वेक्टर क्यों बोले, अगर आई जे के ऊपर ऐसे तीर लगा हो गया है तो ये आपका वेक्टर का सवाल है जी, वेक्टर का सवाल है। ये आपके क्वेश्चन में 5 नंबर या तो 3 नंबर में पूछा गया होगा, डजेंट मैटर। हमने क्रॉस का चिन्ह देखा, क्रॉस का चिन्ह देखा, मैं समझ गया कि ये तो बनेगा डिटर्मिनांट मेथड से, डिटर्मिनांट मेथड से बनेगा। ऊपर हिंदी है, नीचे इंग्लिश है, किसी भी बोर्ड का रहो, इंग्लिश रहो, हिंदी रहो, सब हो जाएगा। मैं एक बोर्ड एग्जाम में कैसे बनाता, सबसे पहले मैं होता तो लिखता सॉल्यूशन और गिवन that, जो दिया गया है वो चीजों को, वो, वो सभी चीजों को लिखता गिवन that. नहीं भी कुछ दिया हुआ है, मैं इसको ए मान लूंगा, इसको बी मान लूंगा, नहीं भी मानोगे कोई माई का लाल मना नहीं करने वाला, मत मानो तुमको कोई दिक्कत नहीं है। मैं सुंदरता के लिए इसे लेट कर लेता हूं, लेट वेक्टर ए बराबर मान लेते हैं ये वाला वेक्टर ए है, two I two I plus six J plus का सत्ताईस के। बहुत अच्छा सवाल है भाई, 2018 में पूछा गया और एकदम गारंटी के साथ बोलते यही वाला आएगा, ऐसे ही नहीं गारंटी के साथ मैं बोलता हूं, मैं बड़ा एनालिसिस करके वीडियो लाता हूं, बहुत सोचता हूं कि किस कंसेप्ट से बच्चा का वीडियो क्वेश्चन पूछा जाता है। ये हो गया आपका आई और जे, मैंने मान लिया इसे वेक्टर ए और इसे मान लिया वेक्टर बी। तुमको नहीं इच्छा है मत मानो, तुम डायरेक्ट डिटर्मिनेंट का साइन लगाओ, कोई दिक्कत नहीं है। यहां हो गया। अब करना क्या होता है मेरे भाई, गुना का साइन लगाया है, क्रॉस का साइन लगाया है, तो क्रॉस वाला कैसे बनता है, तो तुम बोलोगे गुरुजी तो डिटर्मिनेंट मेथड से बनेगा, बना दो ना डिटर्मिनेंट मेथड, क्या दिक्कत है, बनाओ डिटर्मिनेंट कैसे बनाओगे। तो बोलोगे सर करना कुछ थोड़ी है गुरुजी, आप ये वाला ऐसे लाइन ले लो और ऐसे एक लाइन ले लो, आपको लिखना क्या है आई जे के, फिर क्या करना है गुरुजी, इसके कॉफिशिएंट को लिखना है, इसके गुणांक को लिखना है। तो ये आपका हो गया दो, प्यार से भाई दो छः और सत्ताईस जी। इसका गुणांक लिखो, नहीं कुछ तो आई के साथ वन गुना में रहता है, तो ये आपका वन हो गया, थ्री हो गया, पी हो गया, और यही आपका पी का वैल्यू पूछा था। देखो इस क्वेश्चन में आपको दे दिया कि भाई साहब इतना के बराबर जीरो है, तो तुम भी इसके बराबर जीरो लिखना होगा। क्वेश्चन ने बोला है कि सुनो भाई, हमको पता है कि ये दोनों को मल्टीप्लाई जब करेंगे ना तो रिजल्ट जीरो आएगा, तो बताना चाह रहा है कि इस पी के जगह पे, ये पी के जगह पे क्या हम वैल्यू रखें कि मल्टीप्लाई करने के बाद मेरा जीरो आ जाए, यही चीज पूछना चाह रहा है। तो हम कहते देखिए सर हम उतना नहीं जानते, हम मोटा मोटी आदमी हैं, बस इतना जानते हैं कि हमको क्रॉस बनाना है, क्रॉस का निकालना है, क्रॉस निकालने के लिए हम वेक्टर का सॉरी डिटर्मिनेंट का इस्तेमाल करते हैं। सर इतना बराबर वो जीरो दे दिया है, इसीलिए भी हमने इतना बराबर क्या रखा, जीरो रखा।
बस मोटा मोटी बात यही है। फिर कहोगे देखो गुरुजी अगर ये जीरो नहीं होता तो हम पी का वैल्यू कैसे निकाल पाते, किससे कंपेयर कर पाते, नहीं होता। तो क्वेश्चन में जीरो दे दिया था, मैंने भी बस यहाँ पे जीरो लगा दिया है। सबसे पहले आई जे का साइन लिखा जाना होता है, तो अगर मेरे भाई आपको आई जे का साइन नहीं याद है तो अभी याद कर लो, ये प्लस होता है, ये माइनस होता है, ये प्लस होता है। अभी के लिए याद कर लो, यही वीडियो में जीनियस बनने की कोशिश मत करना। तेरा भाई अगर बोल रहा है अभी याद कर लो तो याद कर लो कि प्लस होता है, माइनस होता है, प्लस होता है, कैसे होता है वो बात हम बता देंगे, कहां बताएंगे वीडियो में मिल जाएगा। ये आपका हो गया। अब हर साल की भांति इस साल भी जैसे हम लोग निकालते थे, सबसे पहले आई को हम करेंगे घर से बाहर, आई को घर से बाहर करेंगे तो आई जाएगा रूट, और आई कहेगा हमरा घर से बाहर निकाल दिए हो, हमारा कोई आदमी न्योता में नहीं जाएगा। तो आई का आदमी कौन है, देखो आई के सामने वाला गोतिया है और आई के सामने वाला गोतिया है, तो बचेगा क्या क्या जी, बचेगा आपका सिक्स बचेगा, ट्वेंटी सेवन बचेगा, जो जो नई कलर हुआ है, तीन बचेगा और पांच बचेगा। हो गया कहानी खत्म। अब जे को बाहर निकालो, एक बार आई को बाहर निकालो, एक बार जे को बाहर निकालो। जे अपने साथ माइनस लेके आएगा, जे बाहर निकलेगा तब क्या होगा, तो जे बाहर निकलेगा तो जे भी कहेगा हमको बाहर निकाले हो, मेरे साथ का कोई गोतिया खाने के लिए नहीं जाएगा। तो जे से पूछे कि अरे भाई तुम्हारा गोतिया कौन है, तो जे कहेगा जे हमारे सामने है। तो जे के सामने वाला गोतिया, जे के सामने वाला गोतिया, तो जो बचा है वो तो जाएगा खाने के लिए। तो कौन कौन बचा है मेरे मित्र, तो जे के सामने बचा दो बचा है, सत्ताईस बचा है, वन बचा है और क्या बचा है, पी बचा है। हो गया, आई को निकाल दिया, जे को निकाल दिया, अगली बार ये तुम्हारी के का, तो के को बाहर निकालोगे तो के कहेगा अच्छा इस बार मुझे घर से बाहर निकाल रहे हो, इसका मतलब मेरे घर का आदमी खाना खाने नहीं जाएगा। तो बोलेंगे अच्छा भाई जो बचेगा जो जाएगा खाने के लिए। तो के के सामने का यही रह गया गोतिया, यही है के के सामने का गोतिया। तो बचा कौन कौन जी, बचा आपका दो बचा, सिक्स बचा, वन बचा, थ्री बचा, बस। बाकी तो मल्टीप्लीकेशन करना तेरा भाई बता ही दिया है कि कैसे मल्टीप्लीकेशन होगा। कहेगा दस सर कोई बड़का बात थोड़ी है सर, ये हो गया आपका सिक्स पी, इधर से मल्टीपल करेंगे तो आप ही ने बताया गुरुजी एक माइनस ले लेना है अपने मन से, तो माइनस सत्ताईस तिया के इक्यासी होता है, माइनस जे ये हो गया टू पी, अब माइनस का सत्ताईस प्लस का के, और ये हो गया सिक्स माइनस सिक्स। अरे भाई सिक्स हुआ ना जी, इधर से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स हो गया, बराबर में जीरो दे रखा था, मैंने भी बराबर में जीरो दे दिया, कोई बड़ी बात ही नहीं बोली है, बस छोटा छोटा जरी जरी को बात हमने बोला है, बस लिख दिया। बचेगा क्या क्या जी, बचेगा देखो अब भाई ये तो घटेगा नहीं, तो सिक्स पी में से एटी वन कैसे घटेगा, नहीं घटेगा, यहाँ भी नहीं घटेगा, यहाँ भी नहीं घटेगा। तो मुझे निकालना है पी का वैल्यू। तो एक बात बता दे तुमको, एक बात बता दे हम तुमको, तुम चाहोगे तो ये भी जीरो के बराबर है, ये वाला भी जीरो के बराबर है, और ये तो ऑलरेडी जीरो के बराबर है, ये तो छह ही होगा, ये ऑलरेडी तीनों किसके बराबर है भाई, जीरो को। बच्चा बोलेगा मैं नहीं मानता गुरुजी, क्यों जीरो के बराबर रहेगा, बच्चा मानेगा ही नहीं। मैं बोला ठीक भाई, थोड़ी बर्दाश्त कर लो, क्यों मानेगे, बेवकूफ थोड़ी हो, क्यों मानोगे, जो मैं बताता हूं। देखो जीरो के अगर बराबर कर दें तो ये मेरा आ जाएगा टू पी माइनस इक्यासी बराबर जीरो, या यहां से टू पी माइनस सत्ताईस बराबर क्या रे बउआ जीरो, टू पी माइनस सत्ताईस बराबर जीरो। यहां से तुम निकालोगे तो यहां से निकालोगे p बराबर ये एट्टी वन हो जाएगा, सिक्स इधर चला जाएगा, ये कटेगा सत्ताईस तिया इक्यासी और दो तिया के छः। यहां से भी p का वैल्यू निकालोगे तो टू पी बराबर सत्ताईस और p बराबर सत्ताईस बटा के दो। निकल गया आपके पास जीरो, p का वैल्यू, यही तो आपको चाहिए था, p का वैल्यू चाहिए था। देख भाई ये वाला भी जीरो के बराबर, ये वाला भी जीरो के बराबर, ये वाला भी जीरो के बराबर। बाकी जो आगे की बात अगर आती है कि नहीं भाई जीरो कैसे होगा, तो एक बात हम तुमको बता देते हैं। एक तरीका तो तुम्हारा ये हो गया कि तुम अपने मन से जीरो के बराबर लिख सकते हो। दूसरी तरीका क्या है, बच्चा बोलेगा नहीं मानता हूं मैं गुरुजी, आप थोड़ा और इज्जत से समझाओ। मैं बोला ठीक है भाई, ऐसे क्यों मानते हो, नहीं मानते हो तो मत मानो, तुम तो कहोगे नहीं मानते सर, कंपेयर तो ऐसा होता ही नहीं है। तो मैं तुमको बताता हूं, लिख लो I six P minus eighty one minus J two P minus सत्ताईस प्लस के, और ये तो जीरो है ही यार, रहने दो जीरो। अब देखो जीरो को तुम कैसे कैसे लिख सकते हो, तो जीरो वेक्टर को थोड़ा सजा करके लिखो। अगर हम जीरो आई लिख देंगे कोई माई का लाल हमको मना नहीं करेगा, माइनस का जीरो जे लिख देंगे कोई माई का लाल मना नहीं करेगा, माइनस का जीरो के लिख देंगे कोई माई का लाल मना नहीं करेगा। बोलेगा हाँ ऐसे कैसे, अरे मेरे भाई जीरो आई जीरो जो जीरो के, तुम जीरो को जरूरत के अनुसार रोटेट कर सकते हो। जीरो को तुम लिख सकते हो जीरो आई जीरो जे, जरूरत के अनुसार। ऐसा हमने क्यों लिखा, ताकि जब हम कंपेयर करें ना मेरे भाई, जब हम तुलना करें, कंपेयर करें ना, तो ये आई वाला का कंपेयर आई के साथ कर सके, जे वाला का कंपेयर जे के साथ कर सके, के वाला का कंपेयर के के साथ कर सके। कंपेयर माने तुलना, ये बात पहले ही हम बता चुके हैं।
अब बच्चों के सवाल आया होगा कि मास्टर जरूर रट के आया यार, ये जब प्लस में लिखा, यहाँ प्लस में लिखा, यहाँ माइनस में क्यों लिखा? अरे मेरे भाई, मेरा यहाँ जे वाला माइनस में था, इसीलिए हम जे को माइनस में लिखे ताकि दुनिया वाला को कोई तकलीफ ना हो। जीरो तुम प्लस में लिखो चाहे जीरो माइनस में लिखो, कोई तकलीफ की बात ही नहीं है। तो हमने ऐसा इसीलिए लिखा कि कोई भेदभाव नहीं लिखे, हम जीरो को ही तो लिखे हैं। तुम बताए तो नहीं जरूरत है तो डायरेक्ट कंपेयर कर दो ना, कोई गलती नहीं करेगा। लेकिन ये थोड़ा हो गया, थोड़ा इज्जत देना, थोड़ा इज्जत दे करके लिख दिए। अब हम लिखेंगे बच्चों यहां तुलना करने पर, इंग्लिश वाले बच्चे लिखेंगे, यहां मैं लिखूंगा तुलना करने पर, तुलना करने पर इंग्लिश वाले बच्चे लिखेंगे do the compare, do the compare, compare, ठीक है ना, do the compare. Compare करने पर, कंपेयर करना क्या होता है कि जात वाला जात के तुलना करता है, तो कंपेयर करेगा तो क्या हो जाएगा, सिक्स पी माइनस एट्टी वन बराबर आई का कंपेयर आई के साथ है बराबर जीरो, जे का कंपेयर जे के साथ है तो टू पी माइनस ट्वेंटी सेवन बराबर जीरो। फिर बच्चों को दिमाग में सवाल कि पागल बागल हो गए हो गुरुजी, कंपेयर तो आपने किया तो आई कहाँ गया, जे कहाँ गया। अगर इलेवेंथ नहीं पढ़े हो ना तो ऐसे ऐसे मन में डाउट आएगा। हम एक बात तुमको कहानी छोटा सा सुनाते हैं। अगुआ का काम होता है लड़का लड़की को मिला देना। शादी के बाद कभी सुनो हो कि अगुआ के साथ में लेके, अगुआ समझते हो बरतुहारे जो करवाता है, यानी जो लड़का लड़की को शादी करवाता है उसी को हम लोग गांव के भाषा में अगुआ कहते हैं। जिसे अभी मैरिज, वो क्या मैरिज प्रपोजल करके ऑफिस खुला है, अरे शादी वाला क्या है उसको यार, क्या उसको बोलते हैं, शादी डॉट कॉम है, है ना एप्लीकेशन या वेबसाइट है। उसमें क्या होता है, लड़की वाला अपना डॉक्यूमेंट देता है, लड़का वाला अपना डॉक्यूमेंट देता है, और शादी डॉट कॉम वाले को बोलता है कि भाई साहब मुझे एक अच्छा लड़की ढूंढ दो, पढ़ी लिखी होनी चाहिए, और लड़का वाले भी बोलता है। तो उस शादी डॉट कॉम है जो अगुआ हुआ। तो कभी सुने हो कि शादी हो जाता था अगुआ उसके साथ रहता नहीं, अगुआ का काम होता मिला देना, और अगुआ गायब हो जाता है। तो यहाँ भी आई आई का काम है बस मिला देना, बाकी आई गायब। जे जे का काम होता मिला देना, कंपेयर में यही होता है, जो कंपेयर करने वाला होता है, जो मिलाने वाला होता है वो गायब हो जाता है। तो इधर भी आई, इधर भी आई, गायब हो गया, इधर भी जे, इधर भी जे गायब। भाई के तो जीरो है ये, तो इसकी तो कोई चर्चा ही नहीं करो। तो ये मेरा काम हो जाता है, और उम्मीदता समझ में आया होगा एकदम निश्चित तौर पर। टू पी बराबर इक्यासी, पी बराबर इक्यासी बटा छो। मेरे मित्र इसे तुम काट लोगे ना, काट लोगे तो सत्ताईस बटा दो आएगा, और यहां भी कर लो टू पी बराबर सत्ताईस, पी बराबर सत्ताईस बटा दो। अच्छा सा अपने कलम से इसको घेर देना, पी बराबर आंसर लिखा के आपको कोई माई का लाल गलती नहीं कर सकता है। पी का वैल्यू P का वैल्यू सत्ताईस बटा के दो, यही आपका आंसर सही है, एकदम कोई गलती नहीं कर सकता। एग्जाम में तरीके बनाने के यही होते, देख रहे हो मैंने कितने सुंदर तरीके से बनाया है, तुम ऐसे ऐसे मत कर देना, मैंने तो ये समझाया है, देख रहे हो कितने प्यारे तरीके से हमने समझाया। एक से डेढ़ पेज में जाएगा, पांच नंबर का सवाल रहेगा, पांच में पांच देगा, कोई गलत कर ही नहीं सकता है। लाफा से लगेगा अगर गलती किया तो। सौ में सौ बना के आते हो तो उम्मीद भी रखो कि सौ में सौ नंबर लाएंगे, निन्यानवे अंठानवे क्यों लाएंगे जी, क्यों लाएंगे? बनाने का सही तरीका अपनाओ और निश्चित तौर पे आएगा, ये तेरे गारंटी लेता आता है, आया है, आएगा, समझ रहे हो? एकदम यही सेम प्रोसेस अपनाना है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे आ जाओ, बनाने का तरीका मैंने समझा दिया है। इसके अगर आगे की बात करते हो, ये तो मैंने बना दिया, इसकी आगे की बात करते हो, अच्छा छोटा सा फिर एक पर्चा आपको तो नोटिफिकेशन मेरा काम देना होता। बहुत सारा बच्चों का सवाल पता क्या रहता है, ओ गुरुजी सुनो मुझे तो फार्मूले ही याद नहीं होता है। तो जो बच्चे को फार्मूला याद नहीं होता या फार्मूला एक जगह नहीं है या तो फार्मूला याद करता भूल जाता, उस विद्यार्थी के लिए मेरा ट्वेल्थ का एक सीरीज आने वाला है फार्मूला वीडियो का विथ एग्जाम्पल, यानी फार्मूला, अब फार्मूला से कैसे बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है, जो फार्मूला को कहानी से याद करवाएंगे। जैसे एक्स, एक्स का डीसी क्या होता है, तो बच्चा वन रटा भूल गया, तो मैं बताऊंगा कि एक्स को एक्स मत पढ़ो, एक्स को पढ़ना एक्स मतलब आपकी एक्स गर्लफ्रेंड कैसी थी, तो नंबर वन थी, यानी एक्स का गर्ल, एक्स का डिफ्रेंसिएशन वन, नंबर वन, ऐसे कहानी से याद कराएंगे। ये पूरा सीरीज आपको पांच सितंबर को आ जाएगा, पांच सितंबर टीचर दिन के ऑप्शन पर पांच सितंबर, और सिर्फ इसी दिन के लिए मात्र फोर्टी नाइन रुपया में कोर्स आपको मिल जाएगा बंधु। तो ये मौका कभी मत छोड़ना। देखो छोटा छोटा पैसा हम जरूर लेते हैं, क्यों? क्योंकि बिना पैसा का तुम मुझे वैल्यू दोगे नहीं। ये तो बिहारियों का आदत होता है कि पैसा नहीं लगा इज्जत नहीं दो, पैसा दे दोगे इज्जत दोगे यार। तो इसीलिए छोटा सा अमाउंट मैंने रखा। पूरा तेरह चैप्टर है, तेरह चैप्टर का विथ कंसेप्ट विथ एग्जाम्पल के साथ वीडियो आने वाला है, ठीक है ना, कोर्स आने वाला है पांच सितंबर, वेट कीजिए। और देखो जो मैंने टू नाइनटी नाइन वाला कोर्स बताया उसमें आपको टोटल तेरह टोटल फार्मूला कहानी से याद करवा देंगे जितना भी है। दूसरा तेरह सालों का आपको क्वेश्चन बैंक, यानी तेरह सालों में जितने पूछा गया ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सब आपको मिल जाएगा। तो समझ लो मौका ना छूटे मेरे भाई, कहीं आपको जाने की कोई जरूरत नहीं है। आओ जरा आगे की हम बात कर लें तो नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा देखो ये पूछा है। अब जो बेवकूफ बच्चा होगा वही तो कहेगा कि हाँ हमरा से नहीं बनेगा सर। देखो ये सवाल आपका 2022 का है।
जो क्वेश्चन मैंने A cross B question number one में बताया है, सेम मेथड लगेगा। ये भी देखो, दो ऊपर हिंदी में लिखा हुआ, नीचे इंग्लिश में लिखा हुआ, same question same concept same कहानी, अक्षर बदल गया यार। Same question A cross B मैंने क्वेश्चन नंबर वन में नहीं बताया है, बेवकूफ ठहरे का नहीं बताया है, ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता कि मैं आपको नहीं बताऊंगा। देख लो सेम क्वेश्चन मैंने आपको 2000, देखो ये सेम क्वेश्चन मैंने ए क्रॉस बी बताया है, इसी तरीके से आपको बना लेना है। अच्छा ये वाला सॉल्यूशन पीडीएफ मैंने जो अभी मैंने बोर्ड पर बनाया, इस सॉल्यूशन पीडीएफ आपको कहां पे मिल जाएगा? Telegram पे मिल जाएगा, Telegram पे मिल जाएगा, एकदम सेम यही क्रॉस, ठीक है ना, सेम यही पीडीएफ मिल जाएगा। Telegram पे सर्च क्या करना है तो maths mind, the maths mind, जो आपको ऊपर दिखता है वही सर्च करना, the maths mind मिल जाएगा। अच्छा जी, कहानी तो यहां तक हुआ। अब सेम क्वेश्चन एक बार देखो कैसे पूछा, एक बार देखो 2017 में कर दिया गंदा वाला मजाक, पूछ दिया आपसे पांच नंबर की सवाल 2017 में। किया क्या है जो देखो, इस बार तीन वेक्टर दे दिया है जी। वेक्टर कितने दे दिया है? तीन। एक दे दिया आपको वेक्टर ए, दूसरा दे दिया वेक्टर बी, तीसरा दे दिया वेक्टर सी। पांच नंबर की सवाल है ये यार। अच्छा आपसे क्या पूछा है? Vector A cross B cross C, ऐसे करके पूछ दिया है। कोई बड़ी बात नहीं, कौन सी बड़ी बात है, पागल वागल हो रखे हो का? आपको सबसे पहले बी क्रॉस सी निकालना है, केरो कुछ नहीं बोलना, बी क्रॉस सी निकाल लो। तो सबसे पहले मान लो कि एग्जाम में आ गया, आप कैसे बनाते? और आएगा क्यों नहीं यार, आया है तो आएगा, फिक्स तो कंसेप्ट होता है, फिजिक्स केमिस्ट्री थोड़ी हो रहा है कि कभी रिएक्शन पूछ दिया, कभी कुछ पूछ दिया, कभी मैथ में कंसेप्ट फिक्स होता है और सेम कंसेप्ट पे आता है। गरज के इसीलिए बोलता हूं ना, मुझे विश्वास रहता है कि हाँ ये क्वेश्चन आता है। मेरा वीडियो किसी किसी दिन एक दो दिन लेट हो जाता है, नहीं आता है। क्यों? क्योंकि मैं जब तक पूरी एनालिसिस नहीं कर लेता हूं तब तक वीडियो नहीं लाता हूं। ला दिए, दो घंटा पढ़ लिया, कुछ आया ही नहीं। भाई बोर्ड की तो तैयारी करवा रहा है ना। अच्छा किसी भी बोर्ड का रहो, बनाएंगे कैसे? सबसे पहले लिखेंगे सॉल्यूशन। गिवन that क्या क्या दिया गया है लिख लो, लिख लो, काम आएगा। तो बोलोगे लिख लेते हैं सर, आपकी जवानी से कहानी सुन लेते हैं। वेक्टर ए बराबर क्या दिया हुआ है, सब दिन पहले लिखना है, I minus two J minus two J minus का थ्री के, माइनस का थ्री के। लिख लो, थोड़ा दो मिनट टाइम लगेगा, कोई चिंता की बात नहीं है। वेक्टर बी बराबर, वेक्टर बी बराबर क्या दिया हुआ है जी? वेक्टर बी बराबर दिया हुआ टू आई प्लस जे माइनस का के, माइनस का के। आगे आ जाओ, सी बराबर क्या दिया गया है, सी बराबर दिया गया है, देख लो, वेक्टर सी बराबर, वेक्टर सी बराबर दिया गया है I plus three J minus two K. पांच नंबर की सवाल है जी। जैसे जैसे लिखा था मैंने लिख दिया I minus two J minus three K, two I J minus K, I plus three J minus K लिख दिया। सबसे पहले तुझे क्या चाहिए, तो बोला तुझे देखा तो ये जाना सनम। समझ में आ रहा है कि ये क्रॉस है, और क्रॉस वाला निकलता कैसे है, तो वो निकलता है डिटर्मिनांट मेथड से। और डिटर्मिनांट मेथड मैंने तुमको समझाया, लेकिन बोला गया, बोले को गुरुजी आप तो तीन को तो बताए ही नहीं। भाई पागल क्यों बन रहे हो, तीन थोड़ी बनाना यार, पहले दो को बना लो फिर लास्ट वाले को बना लेना। तो पहले मैं निकालता हूं B cross C. B cross C क्यों भाई, क्योंकि देखो इसे ब्रैकेट में बंद कर रखा है, यानी पहले सॉल्यूशन मुझे बी क्रॉस सी का करना है। तो निकाल लो, पहले बी क्रॉस सी निकाल लेते हैं। बी क्रॉस सी कैसे निकालेंगे, बोलेंगे दांत गुरुजी ये तो आसान है गुरुजी, आपने ही तो बताया यार कि बी क्रॉस सी कैसे निकालते हैं। सबसे पहले लिखो आई, आई जे और क्या रे बउआ के, ठीक है ना। इसके बाद बी लिखा है, यानी बी का कोफिशिएंट लिखना है, बी का गुणांक लिखना है। तो बी का गुणांक कितना है दो, जे के साथ नहीं कुछ था वन, के के साथ नहीं कुछ था माइनस वन, अरे माइनस है ना जी, नहीं कुछ तो वन होता है, नहीं कुछ तो वन होता है। फिर सी लिखा है तो सी का कोफिशिएंट लिखना वन, फिर कितना थ्री, के के साथ है माइनस टू लिख दिया। ये निकल के आएगा मेरा बी क्रॉस सी। यहां जो बी रहेगा तो बी ही का कोफिशिएंट लिखना है, सी रहेगा तो सी ही का कोफिशिएंट लिखना है। अच्छा, अब आई जे का साइन लिख दो भाई कि आई जे का साइन क्या होता है, तो बच्चा बच्चा बताएगा कि सर आई प्लस होता है, माइनस होता है, प्लस होता है, सब कोई जान गया। यहां मैं थोड़ा सा डीप ना समझा करके शॉर्टकट तरीका थोड़ा सा बनाएंगे, क्योंकि लंबा ज्यादा वीडियो ना हो जाए, तो डायरेक्ट हम इसको बनाने की कोशिश करेंगे कि बी क्रॉस सी बराबर क्या होगा। देखो मैं डायरेक्ट बनाता हूं कि मेरे भाई आई को अगर हमने बाहर किया तो ये खत्म हो जाएगा, बचेगा माइनस दो, अरे ये आई वाला खत्म हो जाएगा, बचेगा माइनस दो, एगो माइनस एगो माइनस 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 प्लस, ये बचेगा थ्री। हो गया। मैंने थोड़ा सा कोती एक लाइन मार दिया है जो आपको कट करके हटाते थे, तो वो आपको करना है एग्जाम में, हमने कोती मारा है ताकि वीडियो लंबा ना हो, तू लंबा वीडियो देखता नहीं है तो बाकी कुछ काम तो तेरे लिए होना चाहिए ना। अच्छा नेक्स्ट आपका माइनस का जे माइनस का जे। अब माइनस का जे जैसी बाहर होगा ये बाहर हो जाएगा तो माइनस चार बचेगा जी। अरे ये बाहर हो जाएगा ना तो माइनस चार और माइनस माइनस प्लस वन बचेगा, प्लस के हो जाएगा जी, के बाहर हो जाएगा, ये गायब हो गया, तीन दूना छः माइनस वन, तीन दूना छः, अरे के को बाहर निकालेंगे तो सामने सामने वाला गायब, तीन दूना छः माइनस वन, छः माइनस वन, यानी क्या बचेगा, यानी हम ऐसा बोल सकते हैं कि सुनो गुरुजी बी क्रॉस सी मेरे पास बचेगा, तीन में से दो गया तो एक आई, तीन में से दो गया तो एक आई, माइनस तीन बचेगा, माइनस माइनस प्लस का जे हो जाएगा, वन तो होता ही है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस का क्या हो जाएगा फाइव के, फाइव के, फाइव के हो गया। अब मुझे बी क्रॉस सी हो गया, मुझे निकालना क्या था मेरे मित्र, मुझे निकालना है अब vector A cross B cross C. तो हम चलेंगे now according to question, now again, now again माने पुनः अब, अगेन नाउ पुनः अब क्या कांड करेंगे भाई, तो vector A cross vector B cross C, vector B cross C, मतलब समझ रहे हो, समझ रहे हो क्या क्या करना है। तो ए का लिखना है, तो ए का क्या है, ए का है I minus two J minus three K, यानी I minus two J minus two J minus का थ्री के, माइनस का थ्री के, माइनस का थ्री के, ए का मैंने वैल्यू रख दिया, क्या क्या था, I minus two J minus three K रख दिया। फिर आपका है क्रॉस था, बीच में भी क्रॉस, बी क्रॉस सी, तो मैंने बी क्रॉस सी क्या निकाला है, तो ऊपर चलोगे तो आपको पता चलेगा मैंने बी क्रॉस सी निकाला है आई जे प्लस फाइव के, यानी आई आई जे अब प्लस के फाइव के, यही तो बी क्रॉस सी निकाले हैं ना। अरे भाई बी क्रॉस सी तो बी क्रॉस सी क्या है, आई जे प्लस के फाइव के, प्लस के फाइव के मैंने लिख दिया। अब बोलोगे गुरुजी अब क्या बात है, फिर से तो मुझे पुनः क्रॉस ही निकालना है, क्रॉस ही निकालना है, यानी फिर डिटर्मिनेंट वाला मेथड लगेगा। लगा दो डिटर्मिनेंट वाली मेथड। डिटर्मिनेंट वाली मेथड तो बच्चा बच्चा समझ गया होगा कि गुरुजी करना कुछ थोड़ी होता है, सबसे पहले आई लिखना होता है, जे लिखना होता है, के लिखना होता है, लिख दिया। अब पहले नंबर ए है, यही तो निकाल रहे हैं, A cross B cross C, तो पहले ए है तो ए का कोफिशिएंट देख लो वन, इसके साथ नहीं कुछ था टू, इसके साथ में नहीं कुछ था थ्री। फिर बी क्रॉस सी, तो बी क्रॉस सी का कोफिशिएंट क्या होगा, बी क्रॉस सी का कोफिशिएंट यहां रहा, बी क्रॉस सी का ये रहा one one five.
वन वन और फाइव, यही तो है, यही तो है मेरा कंसेप्ट। अब इसे बनाना है, कहेगा दत्त बच्चा बच्चा समझा देगा यार, मेरी तो कोई जरूरत ही नहीं है ऐसे क्वेश्चन में, बेवकूफों वाली सवाल करते हो। आज लिख करके नोट कर लो, थंबनेल भी मैंने लगाया है कि पांच नंबर पक्के कर लो, आज पांच नंबर आपका आने वाला है। बोलोगे ठीक है सर, चलो बताओ बताओ गुरुजी बताओ। सबसे पहले आई हो गया, देखो मैं कोती मार देता हूं यहां यार, प्लस होगा माइनस होगा प्लस होगा, ये लिखना मत भूलना, एलिमेंट जरूर लिखना है, लिख देगा। अब लगाओ, अब लगाओगे तो क्या हो जाएगा, लगा लो ना, सामने का सामने का खत्म, बचेगा माइनस दस, अरे भाई साहब खत्म, माइनस दस, अब प्लस के तीन, प्लस के तीन, माइनस जे, अरे भाई ये लिखाएगा ना माइनस जे, माइनस जे खत्म, मैंने कोती मारा है पांच प्लस के तीन, अरे भाई जे बाहर निकालोगे तो जे का सामने वाला खत्म, तो बचेगा पांच प्लस तीन, तुम इज्जत से निकालना जो मैंने पहले किया है, प्लस का के, के का हट जाएगा तो बचेगा एक का प्लस दो, एक, अरे एक, आ एगो माइनस एगो माइनस दो गो माइनस, आ ये कितना हो गए दो, दो हो गया। अब लिख लो, लिख लो मेरे मित्र, Vector A cross B cross C, ये होती है एग्जाम में लिखने का तरीका। तो दस में से तीन गया, सात आई माइनस आठ जे अब प्लस का तीन के, यही आपका आया vector A cross B cross C. कोई माई का लाल एक नंबर आपको काट नहीं सकता है, एकदम ऐसे घेर के तुम आंसर लिख देना। इसके बाद आपको दो लाइन छोड़ देना होता है कि चाह करके भी कोई एक नंबर नहीं काटे, साफ साफ उसको दिखे और सौ में सौ तुम ला सको, एकदम गारंटी यही आएगा। मेरी रोज वीडियो सुबह आठ बजे आ रही है, तो सबसे पहला काम है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर पढ़ने वाले हो तो। दूसरी काम है मेरा WhatsApp ग्रुप में जुड़ जाना, जो कि नंबर पे मैसेज करोगे, नंबर पे मैसेज करोगे आपको मिल जाएगा। देखो इस नंबर पे मैसेज करोगे, ऊपर वाला नंबर पे आपको नंबर मैसेज कर देना है, उसमें WhatsApp. तीसरी काम है Telegram पे जुड़ जाना। Telegram के लिए आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप Telegram ज्वाइन कर लेना। तो सब जगह मेरे से अपडेटेड में आ जाना, कोई दिक्कत नहीं होगा। आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है ना, तो हर पाँच जनवरी को मेरा ट्वेल्थ का कोर्स आता है, इसी दिन मेरा बर्थडे रहता है। हर पाँच जनवरी को मेरा ट्वेल्थ का न्यू बैच आता है। तो आपको अगर वीडियो मेरी अच्छी लगती है, मेरे से आपको हेल्प मिला है, आपको लगता नहीं भाई गुरुजी सही पढ़ा सकते हैं, तो अब छोटे भाई बहन को बता देना। और मेरे भाई बस एक बात, वीडियो के कमेंट बॉक्स में कुछ ना कुछ लिखना आपका काम होता है। आपको किस कंसेप्ट पे वीडियो चाहिए, कौन फार्मूला याद नहीं होता, कौन कंसेप्ट समझ में नहीं आया, आपकी अच्छी बुरी बात कमेंट में लिख देना होता है, बिल्कुल लिखिएगा। देखिए आप लिखते हैं, मैं पढ़ता हूं, मुझे अच्छा लगता है, अगली वीडियो लाता हूं। और इतना तो तुम ट्वेल्थ में पढ़े हो तो इतना तो नॉलेज होगा ना कि दो चार वर्ड तुम लिख सकते हो, इतना तो पढ़े होगे ना, तो दो चार वर्ड इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख देना होता है। आज के लिए मिल इतना ही। हर रोज हम लोग सुबह आठ बजे नए वीडियो के साथ मिलते हैं। बाकी लव यू, पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए, गांव वाले बच्चों के लिए स्पेशल पढ़ते रहिए, बताते रहिए दोस्तों। यार हाँ मेरे भाई, सच्ची बात खुद भी पढ़िए, कम से कम पांच दोस्त के यहाँ भेज दीजिए, समझ रहे ना, पहली बार वीडियो में भेजे, इतना भेजो कि कम से कम पाँच दस हजार वीडियो, इस वीडियो का तो लाइक और कमेंट बनता है यार, पाँच दस हजार व्यू तो जरूर बनता है, इतना करवा देना। बाकी हम लोग मिलते हैं, love you all of you मेरे भाई एंड बहन।